नमस्कार दोस्तों, यदि कभी भी खुला पासा को मोड़ने पर कौन सा पासा प्राप्त होगा, ऐसा क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में मिले तो फर्स्ट वाला को पकड़ लेंगे। फर्स्ट का तीसरा कौन हो जाएगा, वन टू थ्री, तीसरा हमारा ये हो जाएगा। तीसरा हमारा क्या होता है, विपरीत होता है, तो छः का विपरीत यहाँ पे क्या हो जाएगा, छः का विपरीत हो जाएगा थ्री। अब टू का विपरीत क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार हो गया, तो दो का विपरीत हमारा चार हो जाएगा। अब जो बच गया वो हमारा विपरीत हो जाएगा, एक का विपरीत क्या हो जाएगा, पाँच, एक का विपरीत हो गया हमारा पाँच। अब बताइए ऑप्शन में देखिए, आपको यहाँ पे ये ध्यान देना, दो विपरीत सतह जो होता है घन में दिखाई नहीं देता। दो को जो विपरीत सतह है जैसे वन और फाइव है, एक घन में दिखाई नहीं देगा। अब बताइए वन और फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, ये हमारा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है तो ये हमारा नहीं होगा। छः तीन, छः तीन यहाँ पे दिया हुआ है, ये हमारा विपरीत है, ये भी हमारा ऑप्शन में है तो ये नहीं होगा। और देखिए यहाँ पे एक पाँच दिया हुआ है और यहाँ भी एक पाँच है, ये भी हमारा नहीं होगा। हमारा ऑप्शन ए हो गया राइट आंसर। जिस प्रकार संबंध हमारा बावन का दो सौ इक्कीस से है, उसी प्रकार बीस का संबंध किससे होगा। अब बताइए यदि हम बावन को चार से गुना करें, बावन गुने चार कितना हो जाएगा, चार दूना आठ, पाँच चौके बीस, दो सौ आठ, दो सौ आठ तो हमारा नहीं है, दो सौ आठ को दो सौ इक्कीस कैसे बनाया है। अब बताइए यदि हम बावन को फिर चार से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह। दो सौ आठ में तेरह जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो सौ इक्कीस, दो सौ इक्कीस हमारा आ गया। उसी प्रकार यदि हम बीस को करें, बीस को हम चार से गुना करेंगे, बीस चौके अस्सी हो जाएगा हमारा। फिर हम बीस को चार से भाग देंगे तो पाँच हो जाएगा, अस्सी प्लस पाँच पचासी, पचासी हमारा ऑप्शन सी में है, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। एग्जाम में जब इस प्रकार का प्रश्न आता है तो 99% स्टूडेंट को समझ में नहीं आता है करना क्या है। यदि हम यहाँ पे देखें बारह कैसे बना, 624 को 12 कैसे बनाए हैं, यदि हम 6 गुना 2 करें तो 6 गुना 2 12 हो जाता है, ठीक है। उसी प्रकार 9 गुना 3 करेंगे, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हमारा ऑप्शन में नहीं दिया है तो ये मेथड हमारा काम नहीं करेगा। अब सेकंड मेथड पे हम देखते हैं, यदि हम 6 को 4 से गुना करेंगे, छः चौके चौबीस, चौबीस को यदि इसी 2 से हम भाग देंगे तो हमारा 12 आ जाता है, ये सही है। उसी प्रकार अगर हम 9 को 3 से गुना करेंगे, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस को इस बीच वाला 3 से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, 9, 9 हमारा ऑप्शन डी में दिया है, डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। सेम क्वेश्चन आपको फिर से दिया गया है, 526 को 15 बनाया गया है, उसी प्रकार 833 को कैसे बनाएंगे। अब बताइए 526 में हम बताए हैं छः गुने पाँच, छः पंचे तीस, तीस को बीच वाला दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा 15। उसी प्रकार 833 में आठ गुने तीन, आठ तिया चौबीस, चौबीस को बीच वाला तीन से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा बताइए आप, तीन अठे चौबीस, आठ हमारा ऑप्शन सी में दिया है, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए Manish Motivational Classes को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।